सो, जब मैं टैटूइंग में नया था, जब मैं टैटूइंग में बिल्कुल एंटर किया था, सबसे पहले मैंने लाइनिंग सीखी थी और उसके बाद मैंने शेडिंग सीखी थी। सो I was just thinking कि सबसे ज़्यादा बड़ी मिस्टेक उस टाइम पे मैंने क्या करी थी, and that was not to understand tones, values या फिर शेड्स। सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम उस टाइम पे आती थी that was, अगर मेरे को शेडिंग करनी है हंड्रेड परसेंट से सेवेंटी परसेंट पे लेट से डार्क करना है मुझे, और उसके बाद मुझे मीडियम टोन करनी है और उसके बाद मुझे करनी है लाइट टोन। तो क्या होता था, सबसे पहले जो डार्क एरियाज़ करने हैं वो थोड़े से ज़्यादा हो जाते थे एक्सीडेंटली, और उसके बाद उस वजह से मुझे मीडियम टोन को भी और आगे लेके जाना पड़ता था, और अल्टीमेटली मेरे को जो लाइट टोन करनी है उसके लिए जो जगह मेरे पास बचती थी वो बहुत कम होती थी। सो अगर आप लोग अपने काम को रिफ्लेक्ट करोगे, थोड़ा सा सोचोगे उस बारे में, तो मैं ये समझूंगा कि आपसे भी ये गलती ज़रूर हुई होगी। उस चीज़ को बेटर करने के लिए मेरे को एक टिप के बारे में पता चला था जो कि फ़ोटोशॉप के अंदर एक टूल की तरह अवेलेबल है, और उस टूल का नाम है पोस्टराइज इफेक्ट या पोस्टराइज टूल आप बोल सकते हो। बेसिकली वो टूल क्या करता है, लेट्स से आपको ये वाला टाटू बनाना है, लेट्स से आपको ये पोर्ट्रेट करना है। अब इसके अंदर ये समझना कि डार्क कहाँ पे है, लाइट कहाँ पे है, black एरियाज़ कौन से हैं। black एरियाज़ तो डेफिनेटली बहुत ईजी है समझना, लेकिन black के अलावा जितने भी Tones हैं उनको इनिशियल डेज़ के अंदर समझना, या अगर आप टैटूइंग में नए हो ये समझना कि वो कितने परसेंट ऑफ black है, या फिर वो डार्क टोन है, मिड टोन है या लाइट टोन है, थोड़ा सा ज़्यादा चैलेंजिंग हो जाता है। तो पोस्टराइज इफेक्ट क्या करता है, इस तरीके से आपको एक मैप बना के दे देता है जिसके अंदर डार्क एरियाज़ को अलग शेड से डिनोट किया जाता है, मिड टोन को अलग तरीके से और लाइट टोन को अलग तरीके से। इस तरीके से आपके लिए ये समझना बहुत ज़्यादा ईजी हो जाता है कि आपको कौन सी टोन किस एरिया में डालनी है। अब 90% ऑफ द केसेस के अंदर किसी भी इमेज के ऊपर ये पोस्टराइज इफेक्ट आराम से काम करता है। 10% ऑफ द एरियाज़ के अंदर ये थोड़ा सा ट्रिकी हो जाता है। तो मैं आपको दिखाता हूँ फोटोशॉप के अंदर किस तरीके से आप इस तरीके से पोस्टराइज इफेक्ट को यूज़ कर सकते हो। ऑलराइट, सो, सो ये है हमारा फोटोशॉप और यहाँ पे हम इमेज को ओपन कर लेते हैं। सो ये एक, एक सैम्पल इमेज है, पोर्ट्रेट है एक फीमेल का, और इसको अगर हमें पोस्टराइज इफेक्ट देना है Tones को समझने के लिए तो हम लोग लेयर को सिलेक्ट करेंगे और उसके बाद जाएंगे इमेज के ऊपर। इमेज के ऊपर जाने के बाद हम लोग जाएंगे एडजस्टमेंट्स पे, और यहाँ पे आप देखोगे इन्वर्ट के नीचे पोस्टराइज की एक ऑप्शन है, हम इस पर क्लिक कर देंगे। आप देख सकते हो कैसे चार लेवल्स अगर हम सेलेक्ट कर रहे हैं तो इस इमेज के अंदर उन्होंने बेसिकली चार ग्रे के अलग अलग Tones मैप कर दिए हैं। सो डेफिनेटली एक black के लिए, देन एक डार्क टोन के लिए, एक मिड टोन के लिए और ये हाईलाइट के लिए। अब इसके अंदर आप प्ले कर सकते हो। लेट्स से मैं इसको सेवन में करता हूँ तो आप देख सकते हो कैसे पोस्टराइज इफेक्ट पूरा चेंज हो गया। Black, dark, Rather extra dark, dark, medium, light और एक्स्ट्रा लाइट। अब ये जो लेवल्स हैं ये हर इमेज के हिसाब से अपने चेंज होते रहेंगे। सो आपको टिपिकली फोर से लेके सेवन के बीच में एक अच्छा ग्रेडियंट मैप मिल जाएगा, एक टोन मैप मिल जाएगा, जिससे आपको समझने में आसानी होगी। लेट्स से इस एरिया में अगर मुझे शेड करना है तो जो मैपिंग होगी या जो स्टेंसिल होगा उसको जब मैं एग्जीक्यूट कर रहा हूँ तो समझना ईजी रहेगा कि मेरे को यहाँ से डार्क करना है और उसके बाद धीरे धीरे करके ब्लेंड करना है। सिमिलरली फेस में बहुत ज़्यादा ट्रिकी होता है, ज़्यादातर लोग यहाँ पे भी टोन डाल देते हैं, बट यहाँ पे हाईलाइट है, दिखाता हूँ, ये देखिए यहाँ पे हाईलाइट है। अब दूसरी इमेज ले लेते हैं। तो ये दूसरी इमेज है हमारे पास, अगेन सेम करेंगे हम लोग, इमेज एडजस्टमेंट और अगेन पोस्टराइज। सो अभी हम फोर लेवल्स में हैं, फोर लेवल्स के हिसाब से इन्होंने फोटोशॉप ने चार अलग Tones दे दिए हैं जिसके अंदर हाईलाइट भी है। अब इसको हम लोग सिक्स पे करके देखते हैं। सो इस तरीके से छः अलग Tones आ गई हैं, black, extra dark, dark, medium, light, ऐसे करके। सो इसी को अगर हम सेवन कर देते हैं तो ये सेवन Tones आ गई हैं। सो एक छोटी सी टिप थी जिसने मेरे को इनिशियल डेज़ के अंदर या फिर रादर अभी भी मैं इस टिप को यूज़ करता हूँ अगर रेफरेंस के अंदर मुझे ये समझ नहीं आता कि कौन सी टोन कहाँ तक जा रही है। इस टिप से आपको अपने शेडिंग वर्क के अंदर या फिर अपनी वैल्यूज़ या फिर Tones को समझने में बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। I hope आपको ये छोटी सी वीडियो अच्छी लगी। अगर अच्छी लगी है तो लाइक कर देना, कमेंट्स में अपने क्वेश्चन पूछ सकते हो और सब्सक्राइब कर लेना चैनल को।